Hello बच्चों, let's read this question and the question says that the filament of a lamp is 80 centimeter from a screen and a converging lens forms an image of it on a screen magnified 3 times. Find the distance of the lens from the filament and the focal length of the lens. तो आइए बच्चों इस क्वेश्चन को हम यहाँ पर सॉल्व कर लेते हैं। तो इस क्वेश्चन में हमसे कहा गया है कि हमारे पास एक filament है लैंप का, जिसे कि हमने जहाँ पर जो screen और इमेज है उसके बीच में डिस्टेंस यहाँ पर 80 सेंटीमीटर है और जो इमेज है वो 3 टाइम्स मैग्नीफाइड है हमारे पास। तो हमें बताना है कि डिस्टेंस क्या होगा लेंस और filament के बीच में, और हमें फोकल लेंथ भी बतानी है यहाँ पर लेंस की। तो इस क्वेश्चन में जो हम की कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे बच्चों, यहाँ पर जो हम की कॉन्सेप्ट यूज़ करेंगे वो हम करेंगे कॉन्वेक्स लेंस। की कॉन्सेप्ट यहाँ पर हम यूज़ करेंगे convex lens, convex lens, convex lens. तो जैसा कि बच्चों हमें गिवन है यहाँ पर कि हमारे पास जो मैग्नीफिकेशन है वो कितना है, 3 टाइम्स मिल रही है हमें, इमेज जो है वो 3 टाइम्स मैग्नीफाइड है। तो हम कह सकते हैं जहाँ जैसे कि हम जानते हैं हम मैग्नीफिकेशन को किससे रिप्रेजेंट करते हैं, एम से। तो और जैसे कि बच्चों हमसे कहा गया है कि जो screen पर मैग्नीफिकेशन है वो 3 टाइम्स है, और हम जानते हैं बच्चों जो हमें screen पर मैग्नीफिकेशन मिलता है वो, या जो screen पर इमेज बनती है वो केवल रियल इमेज बनती है, वरना जो वर्चुअल इमेज होती है वो बच्चों screen पर नहीं बना सकते हम। वर्चुअल इमेज, रियल इमेज ही हमारे पास screen पर बनती है। तो मतलब जो हमारा मैग्नीफिकेशन होगा रियल इमेज के लिए, हमारा जो मैग्नीफिकेशन होता है वो नेगेटिव में आता है। यहाँ पर माइनस साइन बेसिकली ये रिप्रेजेंट करता है कि जो हमारा मैग्नीफिकेशन है वो रियल इमेज के लिए है यहाँ पर। तो हमारी जो इमेज है वो रियल है और उसका मैग्नीफिकेशन यहाँ पर 3 है। अब बच्चों हमसे यहाँ पर कहा गया है कि जो ऑब्जेक्ट और इमेज के बीच में डिस्टेंस है वो हमारे पास 80 सेंटीमीटर है। तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को यहाँ पर हम यू से रिप्रेजेंट करते हैं और इमेज डिस्टेंस को हम वी से रिप्रेजेंट करते हैं, और वो हमारे पास 80 सेंटीमीटर गिवन है। अब हम जैसे कि बच्चों जानते हैं कि मैग्नीफिकेशन जो होता है हमारे पास वो इक्वल होता है v बाई यू के। यहाँ पर v बेसिकली इमेज डिस्टेंस होता है, u object distance होता है, और हमारे पास मैग्नीफिकेशन क्या गिवन है यहाँ पर माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा minus three is equal to V by U, V by U. तो यहाँ से बच्चों क्या आ जाएगा हमारे पास, minus three U is equal to V आ गया है हमारे पास, कि मतलब वी की वैल्यू माइनस थ्री यू के इक्वल है। और ये बच्चों वैल्यू जो है इसे अगर हम इसमें रख दें, अगर इसे इक्वेशन 1 मान के, तो इक्वेशन 1 में अगर हम रख दें ये वैल्यू, तो ये हो जाएगा हमारे पास यू यू। और बच्चों यहाँ पर ये जो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस लिया है हमने यू, बेसिकली हम जानते हैं कि ऑब्जेक्ट डिस्टेंस जो होता है हमारे पास वो नेगेटिव में आता है, बिकॉज जो ऑब्जेक्ट होता है हमारा वो लेफ्ट हैंड साइड पर रखा होता है लेंस से, तो इसलिए यहाँ पर जो माइनस साइन है बेसिकली वो ये रिप्रेजेंट करता है कि हमारा ऑब्जेक्ट लेफ्ट हैंड साइड पर है। तो हमारा यहाँ पर ये माइनस यू हो जाएगा प्लस, प्लस हमारी जो v की वैल्यू आई है वो क्या आई है, माइनस थ्री यू, एट्टी के इक्वल है ये, तो ये हमारा हो जाएगा minus four u is equal to eighty. तो यू जो आएगा हमारा बच्चों वो आएगा यहाँ से माइनस ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो हमारा जो ऑब्जेक्ट है वो कहाँ पर है, ट्वेंटी सेंटीमीटर पर है। और बच्चों ये जो माइनस साइन है ये बेसिकली ये रिप्रेजेंट कर रहा है कि जो हमारा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है वो लेफ्ट हैंड साइड पर रखा हुआ है। माइनस साइन बेसिकली यहाँ पर डायरेक्शन शो कर रहा है बस। आइए अब हम बात करते हैं यहाँ पर इमेज की। तो इमेज जो है बच्चों हमारी, जैसा कि हम जानते हैं यहाँ पर कि इमेज क्या है वो इक्वल है माइनस थ्री यू के। तो माइनस थ्री यू क्या है हमारा माइनस ट्वेंटी, तो ये आ जाएगा हमारा वी आ जाएगा सिक्सटी सेंटीमीटर, सिक्सटी सेंटीमीटर। तो बच्चों जो ये आया है हमारा वी आया है प्लस में, तो इसका मतलब क्या है कि हम जानते हैं कि जब हमारा इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब है कि इमेज हमारी राइट हैंड साइड पर बनी है और जो इमेज है हमारी वो कैसी है, वो रियल है। तो जैसे कि बच्चों हम यहाँ पर देख सकते हैं कि इमेज जो आई है हमारी वो रियल आई है यहाँ पर। अब हमसे इस क्वेश्चन में आगे कहा गया है कि हमें इस क्वेश्चन में फोकल लेंथ भी बतानी है, और हम जानते हैं कि फोकल लेंथ का हमारे पास फॉर्मूला होता है यहाँ पर one by F is equal to one by V minus one by U. तो हमारे पास दोनों वैल्यूज़ हैं, हम ये वैल्यूज़ रखते हैं तो ये आ जाएगा हमारा वन बाई वी, वी क्या है यहाँ पर हमारा सिक्सटी, यू क्या है हमारा यहाँ पर माइनस ट्वेंटी। तो बच्चों हम जानते हैं यहाँ माइनस माइनस ये प्लस होगा, ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी। हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा फोर बाई सिक्सटी, या हम कहें कि एफ आ जाएगा यहाँ से हमारा सिक्सटी बाई फोर। तो एफ क्या आ गया है हमारा यहाँ पर, बेसिकली ये आ गया है हमारा फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो फोकल लेंथ क्या आई है हमारी फिफ्टीन सेंटीमीटर। तो बच्चों यहाँ रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होगा हमारा, वो होगा थर्टी सेंटीमीटर। तो यहाँ पर जो हमसे फोकल लेंथ और इमेज डिस्टेंस और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस पूछा था वो हमारी तीनों चीज़ आ चुकी हैं। ऑब्जेक्ट डिस्टेंस हमारा है यहाँ, जो इमेज डिस्टेंस है वो है सिक्सटी सेंटीमीटर, फोकल लेंथ है फिफ्टीन सेंटीमीटर और ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है minus twenty centimetre. I hope you understood it well. Best of.